Hello everyone and once again welcome back to another episode of Digital Marketing Weekly Updates. Myself Umar Tazkeer. Guys, आज के इस हफ्ते के लिए मेरे पास लगभग छह अपडेट्स हैं। मैं एक एक करके इन अपडेट्स के बारे में आप लोगों से डिस्कस करूंगा। जो सबसे पहली अपडेट है हमारी वो यूट्यूब स्टोरीज से रिलेटेड। गाइज, हमें पता है कुछ टाइम पहले यूट्यूब के ऊपर हम लोग स्टोरीज को भी पोस्ट कर सकते थे। अभी भी ये ऑप्शन अवेलेबल है, बट ये 26 जून से जो ये ऑप्शन है यूट्यूब के अंदर स्टोरीज को, अ, अपलोड करने का, वो ऑप्शन जो है वो, अ, यूट्यूब जो है उसको डिसकंटिन्यू कर देगा। और इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, YouTube stories are going away on 26/6, right. Second जो हमारी अपडेट है that is with regards to Google's updated digital marketing playbook. मतलब एक मार्केटर को आज के टाइम में जहां पर बहुत सारे यूजर की प्राइवेसी से रिलेटेड इश्यूज होते हैं, उन सिनेरियोज में किस तरीके से अपने एड्स वगैरह रन करने हैं, किस तरीके से उसे डेटा कलेक्ट करनी है, किस तरीके से फर्स्ट पार्टी डेटा कलेक्ट करनी, किन चीज़ों का ध्यान रखना है ताकि ट्रैकिंग सही से हो सके, ये सारी चीज़ें ना गूगल ने अपने अपडेटेड Digital Marketing प्लेबुक के अंदर दे रखी है। तो इसके लिए आपका जो इनका ये ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन उसको आप देख सकते हैं, driving growth in a changing privacy landscape, the digital marketing playbook यहाँ पर प्रॉपरली दी हुई है। आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, राइट। सो जब आप इसको डाउनलोड करेंगे, मैं आपको दिखा दूँ किस टाइप से आपको दिखाई देगी। आ, जैसे मैं इसको ओपन करता हूँ एक बार। सो, जैसे आप इसको डाउनलोड कर लेंगे, देखिए बहुत सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पर दी हुई, प्रॉपर समरी है, और फिर किस तरीके से आपको जो अनसर्टेनिटी है उसको ठीक करना है, बहुत सारे ऑप्शन जो है मार्केटर्स का रोल यहाँ पर दिया गया है। तो you people can like go through this document और बहुत सारी चीज़ें आपको जो है सीखने को मिलेंगी। थर्ड जो अपडेट है हमारी वो मेटा से रिलेटेड है, किस तरीके से वीडियो एड्स या जो शॉर्ट वीडियो एड्स होते हैं हमारे वो किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं मेटा के ऊपर, स्पेशली एशियन मार्केट में, इसकी एक प्रॉपर रिपोर्ट जो है मेटा ने पब्लिश करी, एक ऑफिशियल प्रॉपर जो रिपोर्ट है वो पब्लिश करी गई है। तो आप उसको देख सकते हो और उससे भी आपको बहुत ज्यादा जो क्लैरिटी है वो होगी। जैसे मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर ये इनका ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है मई 2023 का, maximising Meta video ads for short and long term impact in Asia Pacific. तो यहाँ पर प्रॉपर इन्होंने रिपोर्ट जो है वो बनाई हुई है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वो रिपोर्ट है। तो जब आप इसके ऊपर, अ, क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पूरी इन्होंने केस स्टडी जो है वो प्रोवाइड की हुई है, maximising the impact of Meta video ads in the short term and long term. और ये रिपोर्ट लगभग 5-6 पेजेस की है, बट अगर आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि किस तरीके से जो वीडियो एड्स परफॉर्म कर रहे हैं और आप किस तरीके से इसका जो एडवांटेज है वो ले सकते हैं। उसके बाद जो फोर्थ अपडेट है वो है टॉपिक अथॉरिटी रैंकिंग सिस्टम से रिलेटेड। अब गाइज गूगल ने एक ना ऑफिशियल अपने ब्लॉग के ऊपर एक पब्लिश किया, एक आर्टिकल पब्लिश किया, एक ब्लॉग पब्लिश किया, जहां उन्होंने मेंशन किया कि उनके पास एक रैंकिंग सिस्टम है जो है topic authority ranking system. जब रैंकिंग सिस्टम की बात होती है ना तो एकदम से बहुत सारे जो SEOs हैं ना वो एक्टिव हो जाते हैं, क्योंकि अभी तक ना इस टाइप के रैंकिंग सिस्टम की पहले बात नहीं हुई थी, ना ही गूगल के ऑफिशियल जो रैंकिंग सिस्टम्स का कोई डॉक्यूमेंटेशन है वहां पर भी ये चीज़ मेंशन नहीं करी गई थी। तो लोगों को ना एकदम से ये चीज़ लगी भाई ये कहाँ से आ गया। जब इस बारे में और ज़्यादा चर्चा करी गई तो पता चला कि भाई ये रैंकिंग सिस्टम पहले से ही अवेलेबल था, बट ऐसा नहीं था कि इसकी चर्चा उतनी ज़्यादा होती थी। अब हमने थोड़ा सा इस चीज़ को पब्लिश किया अपने ब्लॉग के ऊपर कि रैंकिंग सिस्टम किस तरीके से काम करता है। तो ये ऐसा नहीं कि ये आज का रैंकिंग सिस्टम है, पुराना रैंकिंग सिस्टम है, और हो सकता है कि हम लोग इसको जो हमारे रैंकिंग सिस्टम्स का जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन है उसके अंदर भी हम लोग इसको पुश कर दें। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये वो ट्वेंटी थर्ड मई का ऑफिशियल ब्लॉग है जिसमें जो है न्यूज़ टॉपिक अथॉरिटी के बारे में पब्लिश किया गया। आई बिलीव ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट, अ, अपडेट है वो एआई से रिलेटेड है। सो गाइस, जब से चैट जीपीटी की बात हो रही है तब से एआई की भी बात हो रही है कि आखिर एआई कितना इवॉल्व हो सकता है, राइट। सो बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये इतना इवोल्यूशन ठीक नहीं है, एआई अगर बहुत ज़्यादा इवॉल्व हो जाएगा तो वो चीज़ ठीक नहीं है। सो बहुत सारे लोगों ने ना पिटीशन को साइन किया हुआ है कि भाई एआई की जो टेक्नोलॉजी है उस पर एक्सपेरिमेंटेशन तो ठीक है, बट उस पर ना बहुत ही ज़्यादा एक्सपेरिमेंटेशन ना हो या बहुत ऐसी टेक्नोलॉजीज के ऊपर ना एक्सपेरिमेंटेशन हो जो बियॉन्ड चैट जीपीटी, क्योंकि इसके बाद और भी बहुत सारे एडवांसमेंट होंगे, तो दैट इज नॉट फाइन। तो वो अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा pause giant AI experiments and open letter यहाँ पर दिया हुआ है, और बहुत सारे लोगों ने ना सिग्नेचर ऑलरेडी कर दी, तो यहाँ पर आपको पता चलेगा this is published on twenty second March. वैसे बहुत सारी government all over the world इस चीज़ को समझने की कोशिश कर रही है कि किस तरीके से वो एआई के ऊपर क्या रेगुलेशंस कुछ ला सकती हैं, कि इसका कितना लिमिटेड यूज़ होना चाहिए, या चैट जीपीटी के ऊपर कुछ रेगुलेशंस ला सकती हैं, किस तरीके के नियम बन सकते हैं। इसके ऊपर बहुत सारी पूरी दुनिया की ऑलमोस्ट गवर्नमेंट्स जो है वो काम कर रही हैं ताकि इसका किसी भी तरीके से मिसयूज जो है वो ना हो सके या कोई ये ऐसा स्कोप ना खोल दे जिससे बहुत सारे जो स्कैम्स हैं वो होने शुरू हो जाएं, या जिस तरीके से हम लोग अभी आगे बढ़ रहे हैं उसमें कोई दिक्कतें आए because of this AI evolution, right. So I believe ये चीज़ भी आपको क्लियर हो गई होगी। Sixth point is with regards to Google accounts. अभी क्या है कि गूगल दिसंबर 2023 के बाद से जो भी आपके गूगल के अकाउंट्स जो भी आपके इनएक्टिव हैं पिछले दो सालों से, आप उसमें साइन इन नहीं करते हैं, आप उसमें मेल नहीं भेजते हैं, आप ड्राइव्स उसकी नहीं यूज़ कर रहे हैं, तो अगर ऐसे अकाउंट्स आपके जो इनएक्टिव हैं वो दिसंबर 2023 के बाद से टर्मिनेट कर दिए जाएंगे, एक तरीके से इनएक्टिव कर दिए जाएंगे, फिर आप उसको एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को देखिए, अगर आपके लिए वो इंपॉर्टेंट अकाउंट है तो उस पर कुछ एक्टिविटी आप करनी शुरू करें, अगर इंपॉर्टेंट नहीं है then you can ignore that basically. तो ये कुछ हमारे अपडेट्स थे इस हफ्ते के। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.